लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं पर सरदार बल्लम भाई पटेर इंटर कालेज महराज उनके उधगाठन में हुआ जो कि सिस्वा विधायत प्रेंसागर पटेल द्वारा मिर्दुत कराए गया है आज उधगाठन उपरांत आरम भी हो गया है जिसमें सिर्कत करनेया उत्तर प्रेंस के उपमुख्रे मंत्री मे सिस्वा विधांसवा छेतर में लगभग 26 विल्वार सरकों और लगी सेतु पूल के निर्मार का सोस भ्रोसरा किया जिसमें सरदार बल्लम भाई पटेर इंटर कालेज से डिवाइन पब्लिक की स्कूल तक सिसी सरक और ड्रेल का निर्मार कारे भी समलित रहा वहें दूसरी ब्यापारियों ने उत्मुख्यमंत्री से मिलकर अपना मांग एन एच से संबंदित जरु रखा है पर आज मांधर से टोल पला जा हुआ एन एच विबाद वाइपास की मांग जीने के किसी ही जन प्रतिमीद्र द्वारा उत्मुख्यमंत्री तक नहीं पहुंचा गया जब अब तो यह आने वाला समय ही बताएगा कि दिकास में ब्यापारियों केमा हैं जुड़ेंगे या नहीं यहां पढ़ने वाले दिवच्चे बहुत आगे जाएगा जिले का विकास हमारी सरकार की प्रादमिक्ता में से है जो प्रस्ताव आए हैं वो सीग्रता से चुड़ा करने का काम करेंगे प्रदेश को विकास के नए पीरतिमान बनाने की और आगे लेकर की जा रही है, गरीब हमारी प्राध्मिक्ता है, किसान हमारी प्राध्मिक्ता है, नौजवान हमारी प्राध्मिक्ता है, शिच्छा हो, चाहे की किस्छा हो, चाहे सर्गों का निर्मार हो, चाहे बुद्री की यह सब हमारी सरोच प्रात्मिक्ताओं में से हैं आप में से कोई सवाल हो तो बोले हैं और हम जल्दी सी इसका जो इस्टीमेट है क्यार करा करके इसमें काम आगे बढ़ाने काम करें दन्रवाद सब्सक्राइब करें और हमारी सब्सक्राइब करें तो ऐसे मेरा सिंट्राइब आप में परिंगार नहीं करने करें तो बढ़ा है अपने भाई रावल गांदी दिने पुर्सी छोण दिया है और अपनी कांग्रेज को समा दे यूपी की कानुन विवस्ता योगी आजित नाथी के नेत्रत में बाजपा की सरकार पिछले 15 साल में जित्नी की सरकारे रही अच्छे तरीके सलाव दन्वा झाल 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 झाल